नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Saarthi में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों आप जैसा कि जानते हैं कि चाइना में कोरोना वायरस की लहर अब काफ़ी तेज़ होती जा रही है। वहाँ पर कई सारे केसेस सामने आ रहे हैं, पर एक्चुअल फिगर हमें अभी नहीं पता है। इसीलिए इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि कहीं वो लहर भारत तक भी ना पहुंच जाए और भारत को भी उसे नुकसान ना उठाना पड़े, इसलिए सरकार ने इसके ऊपर स्टेटमेंट दी है। आज हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर यानी कि स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मांडविया जी ने, उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर एक स्पीच दी कोरोना वायरस को लेकर और जो इंडिया में क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं और चाइना में जो चल रहा है, तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए उन्होंने स्पीच दी है, जिसके पांच पॉइंट आज इंपॉर्टेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से जानते हैं कि भाई वो पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं जिसमें ये पता चलता है कि सरकार किस तरह से इस पूरे मुद्दे पर नज़र बनाकर रखी हुई है, क्योंकि सरकार की नज़र इस पे होना बहुत ज़रूरी है और हम लोगों को भी इसमें जागरूक रहना दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हम 2021 में बहुत बड़ा नुकसान उठा चुके हैं, तो दोबारा वैसी कंडीशंस पैदा ना हो, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि सरकार इस पर प्रोएक्टिव तरीके से स्टेप्स ले और लोग भी इसके अंदर अवेयरनेस फैलाएं और मास्क का, सैनिटाइजेशन का, सैनिटा हैंड सैनिटाइजर्स का और साथ ही में सोशल डिस्टेंस का पूरा पालन करेंगे। ठीक है, सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करेंगे और जितने भी मेजर्स लिए जा सकते हैं कोरोना कोरोना वायरस के अगेंस्ट, लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो उतना ही बेटर रहेगा। तो न्यूज़ आप समझ चुके हैं कि क्या है, जो कोरोना वायरस की लहर आ रही है और इसमें जो नया एक सब वेरिएंट देखने को मिला है ओमिक्रॉन वायरस का, यानी कि बी एफ डॉट सेवन एक नया वेरिएंट जो आया है ओमिक्रॉन वायरस का, उसका ही यहाँ पर ये केसेस देखने को मिल रहे हैं उसकी वजह से। और इंडिया में भी उसके केसेस ऑलरेडी रिपोर्ट हो चुके हैं। इंडिया के अंदर भी ये जो नया वेरिएंट आया है बी एफ डॉट सेवन, इसके केसेस इंडिया में भी रिपोर्ट हो चुके हैं और इसीलिए अब सरकार ने रैंडम टेस्टिंग करना शुरू कर दिया है पैसेंजर्स की। पैसेंजर्स के सैंपल कलेक्ट किए जा रहे हैं जो इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे हैं, यानी कि एक देश से दूसरे देश से जो आते हैं लोग, उनके रैंडम सैंपल्स लिए जा रहे हैं। दो परसेंट सैंपल्स यहाँ पर टेस्ट किए जा रहे हैं और पता लगाया जा रहा है भाई कहीं किसी को कितने व्यक्ति यहाँ पर जो है उनको इन्फेक्शन यहाँ पर हो चुका है। ठीक है, तो इसमें देख रहे हैं हम दो परसेंट यहाँ पर टेस्ट किए जा रहे हैं जो इंटरनेशनल ट्रैवल लोग कर रहे हैं। साथ ही में जो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बताया गया स्पीच के अंदर, वो ये कि जीनोम सीक्वेंस पर, जीनोम सीक्वेंसिंग पर खास ध्यान दिया जाए। दोस्तों जीनोम सीक्वेंसिंग आखिर क्या होती है? दरअसल एक वायरस जो होता है, अगर एग्जाम्पल लें हम कोरोना वायरस का, यह है कोरोना वायरस। ऐसे इस पे चारों तरफ इस तरह से स्पाइक प्रोटीन्स लगे होते हैं। इसका जो क्राउन है, इसका ये जो पोजीशन है, अगर आप इसको कोरोना वायरस को इस तरह से देखेंगे तो ये जैसे किसी ताज के ऊपर, क्राउन के ऊपर आपको देखने को मिलते हैं आकार, कुछ इस तरह की चीजें लगी होती हैं। उसी तरह से इसी की वजह से इसको नाम जो है कोरोना वायरस कहा गया, ठीक है। एक क्राउन के ऊपर जैसी आपको शेप मिलती है, एक क्राउन अगर आप देखेंगे तो उस पर आपको इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। तो एक क्राउन के ऊपर जिस तरह का डिजाइन होता है उसी तरह से आपको इस वायरस पर वायरस पर स्पाइक्स दिखेंगे, स्पाइक प्रोटीन्स दिखेंगे और इसी वजह से इसको कोरोना वायरस कहा गया। एक कोरोना वायरस जो होता है उसका जो जीनोमिक, जो उसका जो जो उसका जेनेटिक मटेरियल होता है, एक कोरोना वायरस का जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आरएनए होता है। एक कोरोना वायरस का जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आरएनए होता है। लेकिन जो वायरसेस होते हैं, कोरोना वायरस भी एक प्रकार का वायरस है, और वायरस जो होते हैं दोस्तों, वायरस का जेनेटिक मटेरियल डीएनए भी हो सकता है और आरएनए भी हो सकता है। और कोरोना वायरस के केस में देखें तो यहाँ पर इसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो है आरएनए। अब ये जो जेनेटिक मटेरियल होता है आरएनए, आरएनए जो होता है एक तरह से आप मान लीजिए इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है कि इसके अंदर केमिकल्स की एक सिंगल चेन होती है, केमिकल्स की एक सिंगल चेन होती है, और डीएनए के अंदर केमिकल्स की आपको डबल चेन देखने को मिलेगी, जिसको डबल हेलिकल स्ट्रक्चर कहते हैं। और जो आरएनए है उसमें सिंगल चेन होती है केमिकल्स की, उसको कहा जाता है सिंगल स्ट्रैंड। आरएनए को सिंगल स्ट्रैंड कहा जाता है। स्ट्रैंड यानी कि एक तरह से सिंगल चेन या धागा मान लीजिए। अब इसके अंदर जो केमिकल्स की सिंगल चेन होती है, इसमें केमिकल्स इस तरह से अरेंज है। दोस्तों ये जो सीक्वेंस होता है केमिकल्स का, ये जो सीक्वेंस होता है केमिकल्स का, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यही किसी भी आरएनए की और डीएनए की प्रॉपर्टीज को डिसाइड करता है। अगर मान लीजिए कोई केमिकल है, जैसे मान लीजिए <clears throat> जैसे अगर बात करें आरएनए की, अगर कोड करें इसका कोड, जैसे कोई कोड लिखा जाता है उस तरह से केमिकल्स अरेंज होते हैं। मान लीजिए ए यू जी सी यहां पर कोड है, केमिकल्स के कोड है ये ए यू जी सी। अगर जी वाला केमिकल सी से पहले है और अगर जी वाला केमिकल सी के बाद अगर आ जाए, किसी किसी सीक्वेंस में जी वाला केमिकल अगर सी के बाद आ जाए तो ये जो सीक्वेंसिंग है ये चेंज हो चुकी है और अब जो प्रॉपर्टीज है आरएनए की वो चेंज हो जाएंगी। तो यानी कि आरएनए चेंज हो गया। अब वायरस के अंदर आरएनए होता है और कोरोना वायरस का जो आरएनए चेंज हो जाएगा तो उससे कोरोना वायरस के अंदर भी बदलाव आने लग जाएंगे और ये बदलाव वायरस को बहुत स्ट्रांग भी बना सकते हैं और इसको वीक भी कर सकते हैं।
अभी जो हम देख रहे हैं कि ओमिक्रॉन, अगर जो ओरिजिनल वायरस था उससे ओमिक्रॉन बना, ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट आ गए जैसे बी एफ डॉट सेवन, इसी का सब वेरिएंट है ओमिक्रॉन वायरस का। ये किस तरह से आता है? ये इनके जीनोम के अंदर, यानी कि इनका जो जेनेटिक मटेरियल है उसके सीक्वेंस में जो बदलाव होते हैं उससे यहाँ पर चेंजेस वायरस के अंदर आते हैं, वायरस के अंदर चेंजेस आते हैं। तो इन चेंजेस को ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है, इनकी सीक्वेंसिंग को ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए सरकार ने कहा है कि भाई जो वायरस की जो जेनेटिक मटेरियल है इसके जीनोम सीक्वेंस को ध्यान में रखें और इसको जीनोम सीक्वेंसिंग करते रहें और ये देखते रहें कहीं वायरस में कोई बदलाव तो नहीं हो रहा, कहीं वायरस के अंदर कोई चेंजेस तो नहीं हो रहे, ताकि जैसे जैसे हमें पता चले कि वायरस के कितने वेरिएंट्स बनते जा रहे हैं, कैसे वेरिएंट्स बन रहे हैं, तो उस हिसाब से हम अपनी तैयारी और उसका जो इलाज है उसको तैयार रखें। और तीसरी जो बात यहाँ पर कही गई है वो यही कही गई है, बहुत सिंपल बात कि भाई जैसा फेस्टिव सीजन आने वाला है और आप देखेंगे कि 25 दिसंबर को क्रिसमस डे होगा, उसके बाद न्यू ईयर होगा, तो बाज़ारों में आमतौर पर, मॉल्स में, बाज़ारों में आमतौर पर बहुत भीड़ इस वक्त हो जाती है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, सैनिटाइज़र का ध्यान रखेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का खास ध्यान रखेंगे। दोस्तों इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल यहाँ पर हमें सेट करना होगा, क्योंकि ऑलरेडी हम देख चुके हैं अभी अर्जेंटीना जो जीती थी वर्ल्ड कप, उसके बाद लोगों ने खुलकर जश्न मनाया और बहुत भारी मात्रा में भीड़ इकट्ठी हुई अर्जेंटीना में सड़कों पर, तो उसकी वजह से अर्जेंटीना में भी कोरोना के केसेस बढ़ने लग गए हैं और वहाँ पर भी कोरोना के जो केसेस हैं वो फैल रहे हैं। क्यों? क्योंकि लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान नहीं रखा। इसलिए अब शायद सरकार आगे चलकर मास्क जैसी चीज़ों को फिर से शायद मैंडेटरी कर दे अगर केसेस इसी तरह से बढ़ते रहे तो। ठीक है, चलिए उसके अलावा सरकार ने बताया कि चाइना के अंदर तो केसेस बढ़ रहे हैं हालांकि, लेकिन इंडिया के अंदर फिलहाल जो केसेस हैं वो डिक्रीज हो रहे हैं और आपको एक दो केसेस ही, जो नया वेरिएंट है, सब वेरिएंट है ओमिक्रॉन का बी एफ डॉट सेवन, उसके आपको एक दो केसेस ही अभी देखने को मिलते हैं। और उसके अलावा सरकार ने फिर से यही कहा है कि हमें जो प्रोएक्टिवली काम करना होगा, ऑलरेडी सरकार इस पे, सरकार का ये कहना है कि सरकार इस पे ऑलरेडी प्रोएक्टिवली काम कर रही है। जो स्टेट्स हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराया गया है। उसके अलावा वैक्सीन्स की टर्म में भी स्टेट्स जो हैं उनको मदद की जा रही है। अभी ऑलरेडी 220 करोड़ जो कोविड की वैक्सीन की डोजेज हैं वो ऑलरेडी स्टेट्स को दे चुके हैं। और यहाँ पर क्योंकि जोर दिया जाएगा दोस्तों अब फिर से वैक्सीनेशन का, बूस्टर डोजेज का, और जिन लोगों की सेकंड डोज रह गई थी शायद अगर उनका टाइम गैप अगर अभी एप्लीकेबल है तो वो लोग लगवा सकते हैं। तो बूस्टर डोजेज पर भी अब यहाँ पर ध्यान दिया जाएगा। इसीलिए सरकार ने यहाँ पर सरकार को सरकार ने कहा है कि प्रोएक्टिवली तरीके से काम करना पड़ेगा। तो अटेम्प्ट करेंगे इस क्वेश्चन को, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कहता है द पेंडेमिक ऑफ, यानी कि एक महामारी आई थी, कौन सी? मिडल ईस्टर्न रेस्पिरेटरी सिंड्रोम।
करके एक वायरस के कारण हुई थी। बताएंगे ये जो पैंडेमिक है, ये जो महामारी है, ये कब हुई थी, ये महामारी, ये पैंडेमिक कब हुई थी और ये कौन से वायरस की वजह से हुई थी। तो ये जो हुई थी ये हुई थी कोरोना वायरस की वजह से। कोरोना वायरस की वजह से दो हज़ार तीन में, 2003 में आपको देखने को मिलेगा मिडल ईस्टर्न रेस्पिरेटरी सिंड्रोम आपको देखने को मिलेगा। ये भी एक प्रकार का कोरोना वायरस था। और अभी जो कोरोना वायरस चाइना से शुरू हुआ था 2019 में, जिसको हम कोविड नाइन्टीन के नाम से जानते हैं, इसको एक्चुअली इस वायरस को कहा गया severe acute respiratory syndrome, SARS और सी ओ वी टू। तो ये जो वायरस है ये 2019 में आता है और मिडल ईस्टर्न रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जो आता है ये 2003 में आपको देखने को मिलेगा, जो भी, जो कि एक प्रकार का कोरोना वायरस ही है। तो दोस्तों ये था पूरा सेशन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।